हमारे चैनल में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से निवेदन है कि हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करिए शिक्षा जगत से जुड़ी हुई तमाम इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन को पाने के लिए। वीडियो की शुरुआत करते हैं जूनियर एडेड शिक्षक भर्ती परीक्षा से कि इस परीक्षा को यूपीटीईटी की आंच में झुलसी जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती परीक्षा। तो यूपीटीईटी के लिए जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती परीक्षा बिल्कुल पीएनपी यूपीटीईटी की परीक्षा में ही उलझी रह गई और जनवरी में कराना था पीएनपी को यूपीटीईटी की परीक्षा। इस कारण से एडेड जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती परीक्षा पर किसी भी तरह की कार्रवाई नहीं कर पाया। परीक्षा तिथि घोषित कर सरकार चुनावी मोड में और शिक्षक भर्ती पिछड़ी। तो शिक्षा परीक्षा की तिथि तो घोषित कर सरकार चुनाव यूपीटीईटी की परीक्षा ही कराना अब सरकार के लिए सबसे बड़ी चुनौती है। उसके बाद भर्ती आएगी या नहीं आएगी इसका सरकार को कोई लेना देना नहीं है। तो अशासकीय सहायता प्राप्त एडेड जूनियर हाई स्कूल के लिए शिक्षक भर्ती प्रक्रिया उत्तर प्रदेश परीक्षा नियामक प्राधिकारी पीएनपी ने तो शुरू कराई थी, मतलब जूनियर एडेड शिक्षक भर्ती, लेकिन दुर्भाग्यपूर्ण ढंग से वह अटक गई। पीएनपी ने इसकी परीक्षा कराने के बाद 15 नवंबर 2021 को परिणाम भी घोषित कर दिया और इसके 13 दिन बाद उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यूपीटीईटी प्रस्तावित थी, जिसे कराने की तैयारी में जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती के सफल अभ्यर्थियों की जो सूची सूची कहीं पीछे रह गई और यूपीटीईटी पर्चा लीक होने के कारण नहीं हो सकी। तो यूपीटीईटी जो था वो भी पर्चा लीक होने के कारण ये भी परीक्षा नहीं हो सका। यूपीटीईटी का प्रश्न पत्र परीक्षा के दिन इंटरनेट मीडिया पर वायरल हो गया था, ये सब आप जानते हैं। पुष्टि होने के बाद परीक्षा रद्द कर दी गई और इसे विपक्षियों ने मुद्दा बनाया, जिससे सरकार पर भी प्रश्न उठे। परीक्षा रद्द होने की जांच एसटीएफ ने शुरू की और पीएनपी के तत्कालिक सचिव भी जांच के घेरे में आए। पूछताछ के किए पूछताछ किए जाने पर उन कार्रवाइयों उन पर कार्रवाई किए जाने की प्रक्रिया के बीच जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती परिणाम का कोई पूछ परख नहीं है। तो कुल मिलाकर सिर्फ यूपीटीईटी में ही पीएनपी के अधिकारी व्यस्त रहे। अनिल भूषण चतुर्वेदी को नया सचिव बनाकर भेजा और इसके बाद यूपीटीईटी तेईस जनवरी को नए सिरे से कराए जाने की तिथि घोषित हो गई है। और ऐसे में सचिव परीक्षा कराने के लिए केंद्र का नए सिरे से निर्धारण, प्रश्न पत्र तैयार करने कराने और उसके प्रकाशन के लिए एजेंसी चयन आदि कार्यों में व्यस्त हो गए, क्योंकि यह परीक्षा अब चुनौतीपूर्ण हो गई है। यूपीटीईटी की आंच में जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती अटक गई और सरकार चुनावी मोड में आ गई, जिससे शिक्षक भर्ती परिणाम घोषित करने के बावजूद प्रक्रिया शुरू नहीं हो सकी। तो चुनाव मोड के कारण यह शिक्षक भर्ती का परिणाम भी घोषित हो गया, लेकिन इसके बाद भी यह प्रक्रिया आगे नहीं बढ़ सकी। अब भी कोई बोलने को तैयार नहीं है और परेशान अभ्यर्थी मांग कर रहे हैं कि भर्ती प्रक्रिया जल्द से जल्द पूरी की जाए। तो यह देखिए शिक्षक भर्ती प्रक्रिया जूनियर एडेड हाई स्कूल शिक्षक भर्ती, जिसमें अभी किसी भी तरह का पीएनपी सूझ नहीं रख रहा है।
अब इस भर्ती पर फोकस जैसे लग रहा है कि जब यूपीटीईटी की परीक्षा संपन्न हो जाएगी उसके बाद ही इस भर्ती पर फोकस जाएगा पीएनपी का। तो इस तरह से जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती की परीक्षा खटाई में पड़ता हुआ नजर आ रहा है। अगला न्यूज है कि उत्तर प्रदेश में पच्चीस सौ से अधिक सरकारी नौकरियों के लिए आवेदन आज से। यह आईटीआई छात्रों के लिए कि उत्तर प्रदेश में सरकारी नौकरी भर्ती की तैयारी में जुटे उम्मीदवारों के लिए महत्वपूर्ण अपडेट है। भले ही उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव की तारीख की आठ जनवरी 2022 को घोषणा के बाद आचार संहिता लागू हो गया, लेकिन उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा 2500 से अधिक पदों पर भर्ती के लिए अधिसूचना दो दिन पहले यानी 6 जनवरी को ही जारी कर दी गई थी। 6 जनवरी 2022 को जारी अनुदेशक भर्ती विज्ञापन के अनुसार उत्तर प्रदेश सरकार के प्रशिक्षक एवं सेवायोजन विभाग में अनुदेशक के पच्चीस सौ चार पदों पर पच्चीस सौ चार पदों पर भर्ती की जानी है और इन पदों के लिए आवेदन की प्रक्रिया कल यानी 18 जनवरी से शुरू हो रही है। तो इन पदों के लिए जो भर्ती प्रक्रिया, आवेदन प्रक्रिया हो रही है वह 18 जनवरी से आज से शुरू हो गई है। एक के बाद एक कई कोविड महामारी के कारण अब परीक्षाएं स्थगित हो रही हैं। स्टाफ नर्स की जो परीक्षा 6 फरवरी को होने वाली थी उसे भी स्थगित कर दिया गया है, लेकिन इसकी कोई नई तिथि नहीं बताई गई है। यहाँ अवर अभियंता की परीक्षा 30 जनवरी को होने वाली थी रविवार के दिन, लेकिन इसको स्थगित कर दिया गया है। लेकिन इसके नई जो तिथि है उसे भी दे दिया गया है कि अप्रैल में तीन चार तारीख को, अप्रैल में, अप्रैल के महीने में तीन तारीख को या रविवार को यह परीक्षा होगी, लेकिन स्टाफ नर्स की तिथि को नहीं घोषित किया गया है। तो इस तरह से कोविड की, कोविड के कारण कई परीक्षाएं स्थगित हो रही हैं। अब देखने वाली बात है कि टीईटी की परीक्षा स्थगित होती है कि नहीं होती है। तो दोस्तों इसी के साथ हमारा यह आज का वीडियो समाप्त होता है। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करिए शिक्षा जगत से जुड़ी हुई तमाम इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन को पाने के लिए।